जब किसी फिल्म को बेचने के लिए उसमें काम करने वाले एक्टर से ज़्यादा डायरेक्टर की बातें होने लग जाएं, समझ लेना वहां से सिनेमा बदलने जा रहा है। चीते की चाल, बाज की नज़र और sandeep vanga की पिक्चर, इन तीनों चीज़ों पे कभी शक नहीं करना चाहिए, वरना वही हाल होगा जो वांगा साहब की फिल्म में बुराई ढूंढने वालों का हुआ। करवाली बेइज्जती। दुनिया का सबसे ईमानदार इंसान जिसने बोला था वायलेंस फिल्म क्या होती है पूरी दुनिया को दिखाऊंगा, और दिखा भी दिया। Animal जैसा नाम वैसा काम। इन तीन मिनट्स को trailer नहीं, अर्थ को एक भूकंप घोषित कर देना चाहिए जिससे सारे बॉक्स ऑफिस के रिकॉर्ड्स कांपने लगे हैं। एज ऑडियंस हम लोगों का सबसे बड़ा कसूर क्या है जानते हो? ranbir kapoor को हम ऐसी फिल्म नहीं दिलवा पाए जो उनके टैलेंट के साथ फिट बैठ सके। इस गलती को सुधारा है sandeep vanga ने। एक ही फिल्म में छह सात अच्छी फिल्मों की एक्टिंग एक साथ करवा ली है। ranbir kapoor क्या है वो trailer से ही पता चल गया। हिम्मत है किसी दूसरे एक्टर में trailer के पहले ही सीन में इस तरीके से खुद को प्रेजेंट करने की। ऐसा पागलपन सिर्फ एक आर्टिस्ट कर सकता है, एक्टर नहीं। मुझे नहीं पता ranbir kapoor ने खुद को कैसे नॉर्मल रखा होगा इस फिल्म की शूटिंग खत्म करने के बाद, क्योंकि मैं तो इस trailer को देखकर ही घबरा गई हूँ। एक चीज होती है अच्छा काम करके सामने वाले का मुंह बंद कर देना, लेकिन रणबीर के इस तीन मिनट ने सामने वाले को तीन सौ नए शब्द सिखा दिए तारीफ करने के लिए। कौन बोल रहा था कमेंट्स में रणबीर को एक्टिंग नहीं आती, बस नाम के दम पर काम मिलता है। Animal का trailer जोरदार तमाचा है आपके लिए गुरु। एक्शन सीन्स देख रहे हो ना trailer में, केजीएफ से कंपेयर करके रॉकी भाई वन फोर्टी फोर पी बोलने वालों आपकी बीमारी का इलाज भी हो गया होगा। trailer की ताकत है मिस्ट्री फैक्टर, सब कुछ दिखा दिया फिर भी छुपा लिया। फिल्म क्या है, किस बारे में है, कहानी क्या हो सकती है, जवाब क्लियर मिलना बाकी रह गया। वरना आजकल वो जमाना है जब फिल्म बनाने वाले लोग एक्टर्स का कैमियो तक नहीं छुपाते, बस इस लालच में कि पहले दिन भीड़ लग जाए थिएटर के अंदर। देखो मास सिनेमा का जमाना है, बहुत आसान काम था सिर्फ एक्शन एक्शन खेलकर Animal पाँच सौ छह सौ करोड़ कमा जाए, लेकिन ऐसी फिल्म बनाना जो दिमाग पर चढ़कर पाँच छह करोड़ लोगों का सिनेमा में टेस्ट बदल जाए, ये काम करेगी Animal. इसकी बेइज्जती मत करना ये बोलकर कि एक्शन कहाँ है, मैं तो सोच रहा था कि कुछ जबरदस्त मारधाड़ होगी, Animal चेस की तरह है, खून बहेगा दिमाग से। sandeep vanga की नजर दूर तक जाती है, वो पहले दिन नहीं पूरे महीने थिएटर हाउसफुल करना चाहते हैं और वो होगा सिर्फ कंटेंट के दम पर। Animal का कंटेंट ये है वो चीज़ जिसके लिए इंडियन ऑडियंस भूखी है। हाइप बनाकर फिल्म चलाना आसान काम है यार, कोई भी कर लेगा, लेकिन कोरोना की तरह पिक्चर को एक इंसान से दूसरे में फैलाना, जिसको रोकना असंभव हो जाए, जिसकी वैक्सीन कभी ना बन पाए, वो काम करेगी Animal. कुछ लोग बोल रहे थे तीन घंटे से ज्यादा की फिल्म थिएटर में कौन देखेगा यार, बॉस तीन घंटे ये trailer बार बार देख लोगे, ऐसा काम किया है sandeep vanga ने। सबसे बड़ा गेम हुआ म्यूजिक में। किसी फिल्म का थीम सॉन्ग बिना एक शब्द सुने आप उसको पहचान लो कि कौन सी फिल्म का है, तो समझ जाओ म्यूजिक हिट है। अभी तक एकदम तोड़फोड़ टाइप का पंजाबी म्यूजिक सुना हमने, फुल ऑफ एनर्जी, लेकिन trailer इमोशंस पे खेल गया। बी प्राक की आवाज में जो पापा बेटे का सॉन्ग ऐड किया, उसने trailer का पूरा वाइब ही बदल दिया। एक साइको किलर हीरो पे भी प्यार आ गया। ये ताकत है म्यूजिक की। अब बताती हूँ आपको अंदर की एक खबर जिसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं हो तुम, सच में होश उड़ जाएंगे तुम्हारे। trailer में BOBBY DEOL को देखकर बहुत मजा आया होगा, है ना? स्क्रीन प्रेजेंस किस चिड़िया का नाम है वो BOBBY DEOL को देखकर समझ आ गया होगा। हीरो के सामने विलन ऐसा होना चाहिए जो उससे भी ज्यादा खतरनाक हो, तब बनती है असली फिल्म। हीरो मर जाएगा क्लाइमेक्स में, ये डर होना चाहिए पब्लिक में।
काफ़ी लोग तो इसीलिए और तारीफ करेंगे कि बेचारे को trailer में एक डायलॉग तक नहीं दिया, फिर भी ranbir kapoor के सामने सिर्फ खड़ा नहीं, भारी पड़ गया उस पर। तो गुरु अंदर की खबर यह है कि animal का दुश्मन परमानेंट म्यूट कैरेक्टर प्ले करेगा। BOBBY DEOL फिल्म में गूंगे हो सकते हैं। क्यों हिला डाला ना? सच मानो एक तरफ ranbir kapoor के डायलॉग्स फुल ऑफ इमोशंस हैं तो सामने BOBBY DEOL की सिर्फ शांति, ओनली एक्टिंग। इस जंग के लिए इंडियन सिनेमा नॉट रेडी है सर। देखो यार, वांगा साहब की खास बात यह है कि इनके दिमाग में जैसी फिल्म इन्होंने सोची है उसको वैसे का वैसा उतार दिया। बिना फिल्टर के फिल्म बनाना, सामने वाला जो सोचे सोचता रहे, भाड़ में जाए, मैं बस वो बनाऊंगा जो मुझे बनाना है। कल्ट सिनेमा, वांगा जी को सल्यूट। ranbir kapoor सामने से फिल्म को लीड करेंगे तो ANIL KAPOOR फिल्म की कहानी को आगे बढ़ाने की वजह देंगे और BOBBY DEOL इसका फुल स्टॉप बनेंगे। बीच में रश्मिका आपको कबीर सिंह वाली यादें ताज़ा करने का मौका देंगी। रणबीर के साथ देखो दो जिसमें एक जान वाली केमिस्ट्री दिख रही है मुझे। बट तृप्ति पे जरा नजर रखना, ये ताश के पत्तों में जोकर हो सकती हैं, वो कार्ड जो किसी भी दूसरे कार्ड की जगह ले सकता है। असली शैतान क्या मालूम। हाँ तो भाई ranbir kapoor हेटर्स, अंडरग्राउंड होने का वक्त आ गया है क्योंकि 1 दिसंबर को बॉक्स ऑफिस बी से नहीं ए से शुरू होगा, ए फॉर animal. बाकी Video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले Video में। Take care, bye bye.